चलिए आखिर आज बताते हैं कि पाताल लोक जो वेब सीरीज है उस पर भौकाल क्यों मचा है, उस पर बवाल क्यों मचा है अलग अलग कम्युनिटी द्वारा। और हिंदू लोग बोल रहे हैं कि Hinduphobic Web Series है, एंटी हिंदू बातों को ये स्प्रेड कर रही है समाज के अंदर। तो आखिर इस वेब सीरीज के अंदर क्या चीज़ों को दिखा दिया गया है जिससे ऐसा बवाल मचा हुआ है। और मैं बता दूं कि नेपाली सम, समुदाय ने भी इस पे आपत्ति जताई है, गोरखा समुदाय ने भी इस पे आपत्ति जताई है। और शो के प्रोड्यूसर, जो इस वेब सीरीज के प्रोड्यूसर में से एक जो है अनुष्का शर्मा है, जो विराट कोहली की पत्नी है, उनका प्रोडक्शन हाउस इसमें शामिल है। तो नेपाली समुदाय ने अनुष्का शर्मा को एक लीगल नोटिस भेजा है। तो आखिर कारण क्या है इस लीगल नोटिस को भेजने का, क्या आखिर इस वेब सीरीज के अंदर दिखाई गई चीजें हैं जिस पे आपत्ति जताई जा रही है। तो इस वीडियो के अंत तक बने रहे, मैं एक एक चीजों को आपको बताऊंगा। अगर आप नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबा लें। तो चलिए बताते हैं कि आखिर इस वेब सीरीज के अंदर क्या क्या चीजें दिखाई गई है। मैंने इस वेब सीरीज के ऊपर एक डिटेल रिव्यू बनाया है जिसे आप जाके देख सकते हैं अपने मेरे चैनल पे। उसमें मैंने बताया कि आखिर ये वेब सीरीज देखने में कैसी है और टेक्निकल टर्म इसका क्या क्या है। आप बात करते हैं इसमें इस वीडियो के माध्यम से कि इसमें क्या क्या चीज़ें दिखाई गई है जिस पे आपत्ति जताई जा रही है। देखिए, इस वेब सीरीज के अंदर एक कैरेक्टर है चीनी नाम का, जो कि ने, नेपाली है और ट्रांसजेंडर है। तो उसको थाने में जब पूछताछ किया जाता है किसी के इसके इस वेब सीरीज के अंदर, तो उस पर नेपाली शब्द बोला जाता है और बहुत ही मतलब जाति सूचक और थोड़ा इस तरीके से बताया, उसमें बोला जाता है कि आप लोग नेपाली तो इस तरीके की चीज़ें करते हो या सेक्स रैकेट में इस तरीके से इन्वॉल्वमेंट रहता है तुम्हारा। तो इस तरीके के शब्द वहाँ पे बोले गए हैं जिस पे नेपाली कम्युनिटी का विरोध है कि हर एक नेपाली ऐसे नहीं होते हैं। और गोरखा समाज ने भी इस पे स्टैंड लिया है। इसी के कारण है कि नेपाली कम्युनिटी ने अनुष्का शर्मा को एक लीगल नोटिस भेजा है। अब दूसरा फैक्ट बात करते हैं कि हिंदू समाज इस पे क्यों चिढ़ा हुआ है, क्यों कई लोग बोल रहे हैं, बहुत सारे रिव्यू आपने देखा होगा यूट्यूब पे कि ये वेब सीरीज जो है वो Hinduphobic है। तो सीन बाय सीन मैं आपको बताता हूँ, इसमें बहुत सारे ऐसे सीन हैं जिसमें ये दिखाने की कोशिश की गई है कि एंटी हिंदू एक प्रोपेगेंडा इसमें शामिल करने की कोशिश की गई है। और जो भी सीन है उस सीन का इस कहानी से कोई रिलेशन ज़्यादा दिखता नहीं है। अगर वो सीन नहीं होता तो इस वेब सीरीज के कहानी पे कोई असर भी नहीं पड़ता। तो चलिए एक एक करके आगे हम बात करते हैं। पहला सीन के बारे में अगर हम बात करें तो इसमें एक बेड सीन है दिखाया गया होटल के अंदर एक सेक्स करते हुए एक व्यक्ति को, जो कि अपने कान के ऊपर जनेऊ चढ़ाए हुए है। तो इसमें ये दिखाने की कोशिश की गई है, इस पे आपत्ति है कि आजकल जो ट्रेंड में चला हुआ भगवा आतंकवाद, भगवा बलात्कारी, इस तरीके के जो साधु संत होते हैं बलात्कारी होते हैं, तो इन बातों को इसमें एस्टेब्लिश करके सामने लाने की कोशिश की गई है। आपको चाहे अनचाहे में ये दिखाई गई है कि जनेऊधारी जो हो वो बलात्कारी होता है, वो दुष्ट प्रवृत्ति का होता है, वो इस तरीके की चीज़ें इसमें दिखाई गई है।
दूसरे सीन की बात करें, एक सीन में ग्वाला गुजर बैठा हुआ है और सामने उसके जो इंस्पेक्टर है चौधरी राम, तो वहाँ पे उसका कन्वर्सेशन होते रहता है। तो वहीं पे एक पुजारी है, उसको मीट यानी कि मांस ला के देता है। वो काली माँ का मंदिर है, वहीं पे बैठ के वो मांस खाता है। तो इस सीन पे आपत्ति जताई जा रही है कि कौन सा व्यक्ति है जो मंदिर के अंदर मांस खाता है, तो इस पे हिंदुओं का आपत्ति है। एक नेक्स्ट सीन अगर लेते हैं तो एक सीन में चौधरी राम जो जो हैं इंस्पेक्टर hathi ram chaudhary, वो इस केस को इन्वेस्टिगेट करते हुए जो कबीर एम के पिता हैं उसके पास जाते हैं, उनसे पूछताछ करते हैं। तो उसके पिता ने एक शब्द में कहा कि मैंने अपने बेटे को आ, मुस्लिम बनने तक बनने नहीं दिया, लेकिन आपने आतंकवादी बना दिया। यानी इसमें यह दिखाया जाता है कि एक मुस्लिम जो व्यक्ति है वो कितना इस देश के लिए फेथ है और राष्ट्रवादी है, और उसने अपने बेटे को मुस्लिम नहीं बनने दिया, लेकिन आप लोगों ने आतंकवादी बना दिया। जो गवर्नमेंट है, जो सीबीआई है, उन्होंने आतंकवादी बना दिया। तो उसमें मैं ये कहना चाहूँगा कि आपका बेटा भी दूध का धुला नहीं है। उस सीन को अगर लेके चले, क्योंकि आपका बेटा एक चोर था और उसमें ये दिखाने के बजाय आपको दिखा रहे हैं कि आपका बेटा जो है आतंकवादी उसको घोषित कर दिया गया है, मैंने उसको, आप उसे एक अच्छा इंसान बनाने की कोशिश करते वो ज़्यादा बेहतर होता। दूसरी अगर बात करें तो इसी सीन से रिलेटेड है कि जो कबीर एम के पिता हैं वो बताते हैं कि आखिर क्यों उन्होंने अपने बेटे को मुस्लिम तक नहीं बनने दिया दिया। जो उनका एक प्रोसीजर होता है जिसे हम खतना कहते हैं, उसको उन्होंने छुपाया बकाया सर्टिफिकेट बना के। तो आखिर वो इन्होंने ऐसा क्यों किया? तो वो बताते हैं कि आ, उनके बेटे को बीफ के मतलब अफवाह में, जिसे बीफ खा रहा था उसके अफवाह में हिंदू लोग जो है जो गैंग है, मतलब एक ग्रुप होता है जो भगवा पहने होता है, झंडा लिए होता है, और उसको चाकू घोंप के मार दिया जाता है। इसमें दिखाया गया ये गया है कि कहीं भी हिंदू लोग जो हैं इस तरीके की चीज़ें जाते हैं, जो बजरंग दल के लोग हैं, इस तरीके के जो लोग ग्रुप बना के निकलते हैं और जय श्री राम के नारे लगाते हैं, वो कहीं भी किसी को चाकू घोंप के मार देंगे। आप इस इंसिडेंस को देखेंगे तो आपको अखलाक का इंसिडेंस याद आएगा। इसमें आपके दिमाग में कहीं ना कहीं इसे फिट करने की कोशिश की गई है कि Bharat के अंदर हिंदू जो हैं वो बीफ के अफवाह के नाम पे बहुतों की जान ले लेते हैं। इस चीज़ को आपको इम्प्लांट किया गया है इस सीन के माध्यम से, जबकि ये सीन के का कोई रिलेशन इस केस से, इस इन्वेस्टिगेशन से, इस स्टोरी से नहीं है। दूसरे सीन वही हम बात करें तो एक ट्रेन में एक कुछ व्यक्ति हैं, वो नॉनवेज खा रहे होते हैं और जो टिफिन बॉक्स खोलते हैं उसके नीचे जो पेपर होता है उसमें न्यूज़ होता है अयोध्या का, यानी कि अयोध्या मंदिर से जुड़े न्यूज़ होते हैं। तो और सामने एक बैठी महिला होती है और वो वोमिटिंग करने लगती है नॉनवेज को देख के। तो वो व्यक्ति जो नॉनवेज खा रहा होता है उनको पानी सर्व करता है, लेकिन वो महिला पानी पीने से मना कर देती है। तो ये चीज़ें को देखने के बाद आपको लगेगा कि हिंदू लोग जो हैं मुसलमानों के द्वारा जो खाने पीने की चीज़ें हैं वो नहीं, जब वो देते हैं तो नहीं खाते हैं, ठुकराते हैं। देखिए ऐसी बात नहीं है, जो लोग वेज होते हैं, जो नॉन वेज नहीं होते हैं, वो अगर अपने ही लोग होते हैं, वो नॉन वेज खाते हैं तो उनके साथ नहीं खाना खाते, उनके साथ प्लेट सेव नहीं करते, उनके साथ पानी सेव नहीं करते हैं। मैं भी वेज हूँ, मैं भी इस तरीके की चीज़ें नहीं करता। तो इसमें हिंदू मुस्लिम की बात ही नहीं है। मैं ये बता दूं, जब कोई व्यक्ति वेज होता है तो वो नॉन वेज जहाँ खा रहा होता है तो ऑटोमेटिक सी बात है वोमिटिंग आ जाना, या फिर आप जब उसको उसी प्लेट में खाने को सर्व करेंगे, अगर वेज ही आइटम उसको सर्व करेंगे तो वो नहीं खाएगा। मैं भी नहीं खाता हूँ। तो इसमें हिंदू मुस्लिम की बात ही नहीं है, लेकिन इसमें दिखाया गया है कि हिंदू कम्युनिटी जो है मुस्लिम से किस तरीके से चिढ़ती है, मुस्लिम से किस तरीके से दूर भागती है, उसके खाने पीने की चीज़ें भी देती है तो वो दूर होती है। और जो वर्तमान समय में आप देख रहे हैं कि कोरोना के काल में जब बहुत सारे बाइकआउट हुए हैं कि मुस्लिमों से फल नहीं खरीदना है, सब्जी नहीं खरीदना है, इस तरीके की चीज़ें, तो ये बात आपके दिमाग में कहीं ना कहीं फिट करने की कोशिश की गई है कि हिंदू लोग ऐसे होते हैं। अनदर एक सीन के बारे में अगर हम बात करें तो उसमें दिखाया गया है कि एक अंसारी एसआई हैं, सब इंस्पेक्टर, वो आ, मुस्लिम है और अल्पसंख्यक है, तो उनको थाने में बार बार ये आ, फील कराया जाता है कि तुम मुस्लिम हो, तुम हिंदुओं का प्रसाद खाओगे कि नहीं खाओगे, लेकिन वो प्रसाद खाते हैं, ग्रहण करते हैं और उनको एक अलग नज़रिए से देखा जाता है। और एक दिखाया गया कि बोलचाल भाषा में हिंदू लोग तो कटुआ इस शब्द का इस्तेमाल कर ही लेते हैं, लेकिन मुस्लिम के सामने के बाद जाने के बाद वो थोड़ा सा शर्मिंदा महसूस करते हैं अपने आप को। तो ये चीज़ें दिखाई गई है। दूसरी बात दिखाई गई है कि जो अंसारी जो इसमें सब इंस्पेक्टर का रोल निभा रहे हैं वो यूपीएससी के लिए इंटरव्यू देने जाते हैं। वहाँ पे पूछा जाता है उनसे कि क्या इस देश में हिंदू जो मतलब मुस्लिम जो है, अल्पसंख्यक जो है, डरा हुआ है, सहमा हुआ है या उस पर अत्याचार हो रहा है, तो वो कहीं ना कहीं हाँ में जवाब देते हैं और उनको कहा उनको कहा भी जाता है कि पॉलिटिकली ये गलत होगा। दूसरा अगर आप देख लें सिचुएशन की, उसमें बाहर जब वो निकलता है तो उसको एक व्यक्ति बोलता है कि अरे भाई तुम्हारा तो हो ही जाएगा, तुम टेंशन क्यों लेते हो, क्योंकि अल्पसंख्यक हो तुम और सरकार को भी दिखाना होगा कि सबका साथ सबका विकास, तो एक प्रपोजल बनाना होगा। तो कहीं ना कहीं उसको फील कराया जाता है कि तुम एक अल्पसंख्यक हो और तुम्हारा हो ही जाएगा। तो इस तरीके की चीज़ें इसमें दिखाई गई है। लेकिन यूपीएससी में इस तरीके की चीज़ें नहीं होती, जिसके पास टैलेंट है वो जाता है और उसमें कोई कोताही नहीं बरती जाती है। और इसमें दिखाया गया कि जो पॉलिटिकल पार्टी है एक उसको BJP से कहीं ना कहीं लिंक करने की कोशिश की गई है। उसके लीडर जो है उसका उसका नाम भी वाजपेयी रखा गया है। दूसरा बात, जो उनका जो चुनाव का सिंबल है वो भी गुलाब फूल का रखा गया है, जबकि आप देखें कि BJP के चुनाव सिंबल जो हैं वो कमल छाप हैं। तो इससे कहीं ना कहीं कोरिलेटेड होता है कि ये BJP के बारे में ही इसमें बताया जा रहा है। दूसरा एक सीन है कि वो चुनाव प्रचार रैलियां में जब जाते हैं, देखते हैं दलितों के घरों में जाते हैं, दलितों की बस्ती में जाते हैं, आप खाना पीना खाते हैं, इस तरीके की चीज़ें चुनाव में अक्सर होती है और सभी पार्टियां करती हैं, इसमें कोई एक पार्टी की बात नहीं है।
लेकिन उसमें दिखाया जाता है कि जब ये जो वाजपेयी जी हैं वो दलितों के साथ उठते बैठते हैं, खाना खाते हैं, तो उसके बाद में उनके गाड़ी में गंगा जल रखा होता है, उससे वो नहा लेते हैं क्योंकि वो अपवित्र हो जाते हैं। तो ये कहीं ना कहीं एक माइंडसेट डालने की कोशिश की गई है कि BJP जो है वो दलितों का वोट तो लेती है, दलितों की राजनीति तो करती है, लेकिन दलितों के लिए उसके दिल में उसके लिए सम्मान नहीं है दलितों के लिए। ये बात आपको कहीं ना कहीं आपके दिमाग में फिट करने की कोशिश की जाएगी कि BJP आखिर ऐसा करती है। तो मैं बता दूं कि बहुत सारी पार्टियां हैं, सभी लोग ऐसा करते हैं, दलितों की बात सभी करेंगे, दलितों की राजनीति करते हैं, लेकिन एक्चुअल मायने में दलितों के लिए कोई सोचता नहीं है। तो ये सिर्फ BJP की बात ही नहीं बल्कि ऑल पार्टी इस, इसमें सभी नंगे हैं। दूसरी सीन की अगर हम बात करें तो इसमें दिखाया गया है कि किसी भी नॉर्मल अपराधी को या हिस्ट्री सीटर अपराधी होता है उसको आतंकवादी से लिंक करके अपने पॉलिटिकल एजेंडे को साधते हैं पॉलिटिकल पार्टियां, इस तरीके की चीज़ें। फिर एक सीन है उसमें दिखाया जाता है कि कैसे जो मतलब हिंदू लोग जो हैं और BJP के जो लोग हैं, मतलब पॉलिटिकल पार्टी जो इसमें दिखाई गई है, जो मीडिया का आवाज़ दबाते हैं, जो मीडिया के लोग हैं उनके आवाज़ दबाते हैं। और एक मीडिया का इसमें एक रिपोर्टर होता है, उसके दुकानों को तोड़ फोड़ दिया जाता है, उसके कैमरे को तोड़ फोड़ दिया जाता है। उसके बाद दिखाया गया है कि जो मीडिया जो हाउस है उसको कैसे पॉलिटिकल पार्टियां ऑपरेट करती हैं, ये सारी चीज़ें इसमें दिखाई गई है। इससे कोई आपत्ति नहीं है, लेकिन जो चीज़ें दिखाई गई है बहुत सारी चीज़ें, चाहे वो नॉनवेज वाला हो, चाहे बीफ वाला हिस्सा हो जिसमें वो बाकायदा बोला जा रहा है कि चिकन है चिकन, लेकिन बीफ के अफवाह में उसको मारा जाता है। तो इस तरह की चीज़ें जो हिंदू नैरेटिव का चीज, जो चीज़ें हैं उसको इस्टेब्लिश करने की कोशिश की गई है, बेवजह इस्टेब्लिश करने की कोशिश की गई है इस वेब सीरीज के अंदर, जिसका इस कहानी से, इस वेब सीरीज से कोई लेना देना नहीं है, लेकिन इसको जानबूझकर इसमें एस्टेब्लिश की गई है। तो ये ऐसा क्यों हो रहा है? जो आए दिनों जो वेब सीरीज आप देख रहे हैं जो आ रही है ऑनलाइन, तो उसमें हिंदू फोबिक और हिंदू विरोधी जो चीज़ें हैं वो अक्सर आपको देखने को मिलेगी। तो ये आम हो गया है। इससे पहले भी वेब सीरीज आ चुकी हैं जिसमें इस तरीके की बातें कही जा रही है, तो इसमें नया नहीं है। तो इसी के ऊपर विवाद और वाद विवाद आगे बढ़ रहा है। और जो भी रिव्यू आप देख रहे हैं कि ये वेब सीरीज हिंदू फोबिक है, तो यही सब बातें हैं इसके अंदर। बाकी वेब सीरीज काफ़ी अच्छी है और इसमें जो एक्टर हैं वो भी काफ़ी इन्होंने अच्छा काम किया है। तो इसमें कोई शक की बात नहीं कि वेब सीरीज के अंदर जो एक्टर है उन्होंने आ, कैसा काम किया है। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा। हमारे चैनल Explain BaBa को सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय Bharat.